Hey everyone, welcome back to my channel. Students, आज हम लोग class 12th के Economics का chapter8 का exercise सॉल्व करने वाले हैं, जिसका नाम है public finance in India. Total 7 chapters के exercise मैंने सॉल्व करके मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हैं और वीडियोस को देख सकते हैं और अपना exercise सॉल्व कर सकते हैं। तो बेसिकली आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं public finance in India. और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। ठीक है, question number 1 is optional function of government क्या होती है। देखो क्वेश्चन नंबर 1 में चूज द करेक्ट ऑप्शन, तो उसमें नंबर 1 है ऑप्शनल फंक्शन ऑफ गवर्नमेंट। तो ऑप्शनल फंक्शन ऑफ गवर्नमेंट कौन कौन से हैं? नंबर 1 ऑप्शन दिया हुआ है protection from external attacks, provision of education and health service, provision of social security measures, collection of tax. तो आपका आंसर होगा B and C, provision of educational and health service and provision of security, social security measure. तो ये दो है जो है वो गवर्नमेंट के एक्सटर्नल फंक्शंस है। नेक्स्ट इज ऑब्लिगेटरी फंक्शंस कौन कौन से हैं? Only V B, maintaining internal law and orders of the, uh, government. तो वो क्या है? गवर्नमेंट का ऑब्लिगेटरी फंक्शन है। Third, public finance is, is one of those subject which are the border line between economics and politics. तो इसका आंसर होगा only C, that is professor Hughes Dalton ने ये चीज़ें बताई है कि, अ, public finance में बॉर्डर लाइन का डिफरेंस है between economics and politics. Number 4, non tax source of revenue, अ, में 4 ऑप्शन दिया हुआ है, direct tax, indirect tax, direct tax and fees, fees and, uh, special levy. तो आंसर होगा C and D, uh, fees and special levy. तो ये होता है non direct source of revenue of the government. Next is trend shows by public expenditure of any government shows following trends. तो आंस-, आंसर क्या होगा? बी वन, इंक्रीजिंग। ठीक है, इसका मतलब क्या है? In trend shows by public expenditure of any government shows following trend, मतलब क्या हुआ कि पब्लिक एक्सपेंडिचर का जो, अ, अ, ये है ग्रोथ है वो डे बाय डे क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है इन टर्म्स ऑफ कि गवर्नमेंट क्या करना है, अ, नेशन को डेवलपमेंट की तरफ लेके जाना है। नेक्स्ट आएगा identify the right pair of, right, right group of pair from the options. Direct tax, non tax, non tax revenue, inflation, direct tax, indirect tax, inflation, fees and fines, GST, surplus and, uh, budget, personal income tax. तो आंसर क्या होगा आपका? That is C one. First का क्या होगा? डायरेक्ट टैक्स का होगा पर्सनल इनकम टैक्स। इनडायरेक्ट का क्या होगा? जीएसटी। ओके, देन थर्ड का क्या होगा? Fines and penalty, non tax revenue and surplus budget का क्या हो जाएगा यहाँ पे? इन्फ्लेशन। ठीक है, नेक्स्ट इज डिस्टिंग्विश बिटवीन में हम देखेंगे public finance and private, private finance. तो publicfinance क्या है? Publicfinance is concern with the revenue, income and expenditure, borrowing etcetera from the publicfinance. क्या हुआ कि गवर्नमेंट क्या करती है, रेवेन्यू, रेवेन्यू जनरेट करती है, इनकम करती है या फिर एक्सपेंडिचर करती है, बोरो करती है गवर्नमेंट की डेवलपमेंट के लिए। प्राइवेट क्या फाइनेंस क्या होता है, जहाँ पर इनकम एंड एक्सपेंडिचर को, को स्टडी किया जाता है या बोरोइंग, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, बिजनेस फर्म के लिए, यहाँ पे गवर्नमेंट इकोनॉमी के लिए करता है, यहाँ पे बिजनेस फर्म के लिए किया जाता है। एडजस्टमेंट की बात करते हैं, the government adjust income according to the size of expenditure on different segments. और यहाँ पे प्राइवेट फाइनेंस में स्पेंडिंग पर इनकम, मतलब स्पेंडिंग कितना है, स्पेंडिंग इंडिविजुअल, स्पेंडिंग लेवल कितना है, उस हिसाब से एडजस्ट करता है। ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं तो यहाँ पे सोशल एडवांटेज के लिए किया जाता है और यहाँ पे प्राइवेट इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए किया जाता है। नेचर ऑफ बजट की बात करें तो गवर्नमेंट प्रेफर डेफिसिट बजट, और प्राइवेट फाइनेंस की बात करें तो गवर्नमेंट, हम प्राइवेट फाइनेंस हमेशा सरप्लस बजट को ही प्रेफर करता है। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की अगर हम बात करते हैं तो ट्रांजैक्शन जो होता है वो वेल नोन होता है, वो सबको पता होता है, क्योंकि जैसे अब हम जानते हैं कि हर साल जो है गवर्नमेंट क्या निकालती है, जस्ट वेट मिनट, गवर्नमेंट ना हर साल क्या निकालती है, बजट, गवर्नमेंट बजट निकालती है। तो गवर्नमेंट बजट की वजह से ये स्पेसिफाइड हो जाता है कि, अ, गवर्नमेंट अपना पैसा कहाँ पर कितना किस पे खर्चा करने वाले, तो सबको पता होता है। लेकिन जो प्राइवेट फर्म होता है वो हमेशा क्या करता है, इसको सीक्रेट फॉर्म में ही रखता है, पब्लिश नहीं करता है। ठीक है, सो नेक्स्ट आता है इंटरनल डेप्थ और एक्सटर्नल। इंटरनल डेप्थ आपको पता है, इंटरनल डेप्थ क्या होता है, जब हम कंट्री के अंदर से ही पैसे बोरो करते हैं उसे इंटरनल डेप्थ कहा जाता है। एक्सटर्नल डेप्थ क्या होता है, जब आउटसाइड कंट्री से, किसी इंटरनेशनल बैंक से, ऑर्गेनाइजेशन से, इंस्टीट्यूशन से, आईएमएफ से, मॉनेटरी फंड से हम क्या करते हैं, पैसे बोरो करते हैं, उसे एक्सटर्नल डेप्थ कहा जाता है। इंटरनल वॉलंटरी होता है, कंपलसरी बाय नेचर होता है, और एक्सटर्नल वॉलंटरी, वॉलंटरी का मतलब क्या, जब उसको एक्चुअल में री, री, नीड रिक्वायर्ड होती है तभी वो बोरो करता है। और इंटरनल डेबिट के डेप्ट की बात करें तो वो डोमेस्टिक करेंसी यूज़ होती है वहाँ पे, और एक्सटर्नल की बात करें तो वहाँ पे फॉरेन करेंसी यूज़ होती है। और जो इंटरनल डेप्थ होता है वो लेस कॉम्प्लेक्स होता है, लेकिन, अ, जब हम एक्सटर्नल की बात करते हैं तो वो, वो एक ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है as compare to the internal डेप्थ। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं development on and non development expenditure. तो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर क्या है? Development expenditure result in generation of employment, increase in production, price stability. तो development expenditure, development expenditure in short क्या हुआ, जहाँ पर गवर्नमेंट पैसा खर्च करती है ताकि देश का ग्रोथ हो और उसके बदले उन्हें आ, पैसा भी आता है इन शॉर्ट। लेकिन नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर वो होता है कि गवर्नमेंट बिना आउटपुट, बिना ये जाने कि मुझे आउटपुट क्या मिलेगा वो स्पेंड करती है। जैसे वॉर पे खर्चा कर दिया है ना, एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट बढ़ा दिया, तो वो एक तरीके का नॉन डेवलपमेंट, क्योंकि वो productive by productive by nature नहीं होता है, ठीक है। और जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर होता है वो प्रोडक्टिव बाय नेचर होता है। नेक्स्ट आता है special assessment and special levy. तो स्पेशल असेसमेंट क्या होता है? Special assessment refers to the payment made by citizen for a particular locality in exchange for certain special facility provide, provided to them by a public authority. Special services यहाँ पे प्रोवाइड किया है, जैसे एग्जांपल दिया, local bodies can levy special tax on resident of a particular area where extra special facility of road, energy, water supply से जो गा-, गांव के लोग होते हैं ना, उनको ग्राम, वो ग्राम पंचायत टैक्स लगाते हैं वो, ताकि उनकी आसपास के एरिया को अच्छी तरीके से बनाए रखें। एंड उनका ऑब्जेक्ट होता है to earn revenue through the provision of special facility. वो जो भी स्पेशल फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे उसके लिए वो एक्स्ट्रा चार्जेस लेते हैं। स्पेशल लेवी का मतलब क्या होता है? Special levy is a charge on commodity. तो ये जो होता है वो सिटीज़न के ऊपर चार्ज किया जाता है और ये कमोडिटी पे चार्ज किया जाता है। और duties on levied on wine, opium and intoxication, यानी कि जो ड्रग्स कंजम्पशन कमोडिटी होती है उन पे चार्ज किया जाता है। और इनका जो मेन होता है is to discourage the consumption of such commodity. जैसे फॉर एग्जांपल, अ, कोई ड्रग्स करते पाया गया तो उसके ऊपर स्पेशल लेवी लगता है, है ना, ताकि लोग जो आम जनता है उनको समझ में आए कि ड्रग्स जो है वो, अ, इंडिया में अलाउड नहीं है। अब हम बात करते हैं फिफ्थ वन के डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स के। डायरेक्ट टैक्स आप सबको पता है, इनकम पे लगता है, वेल्थ पे लगता है, और इनडायरेक्ट टैक्स जो होता है वो गुड्स और सर्विसेज पे लगता है। डायरेक्ट टैक्स का बर्डन आप किसी पे भी शिफ्ट नहीं कर सकते, बट इनडायरेक्ट टैक्स का बर्डन शिफ्ट कर सकते हो। और जिस डायरेक्ट टैक्स पे जब हम बात करते हैं, जो जिस पर्सन पर टैक्स अलाउड किया गया उसी पर्सन को भरना है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, अगर, अ, जैसे फॉर एग्जांपल होलसेलर पर टैक्स, होलसेलर, अ, होलसेलर रिटेलर पर शिफ्ट करेगा, रिटेलर कंज्यूमर्स पर शिफ्ट करेगा, तो ऐसे जो होता है वो शिफ्ट होता जाता है, है ना। तो वो लास्ट में डिप-, लास्ट में कौन टैक्स भरता है वो कोई फिक्स नहीं होता है। तो जो टैक्स कलेक्शन होता है डायरेक्ट टैक्स का वो काफ़ी डिफिकल्ट होता है और इनडायरेक्ट टैक्स काफ़ी ईजियर होता है as compare to the direct tax. Example मैंने बताया इनकम टैक्स, वेल्थ टैक्स और यहाँ पे जीएसटी या फिर एक्साइज ड्यूटी या फिर कस्टम ड्यूटी।
फिर नेक्स्ट आता है state the reason whether you are agree और डिसअग्री विद द स्टेटमेंट। पहला, obligatory function is the only function of government. तो अगर डिसअग्री है स्टेटमेंट पे, क्यों? क्योंकि the government is a informal और formal institution created by people in a specific reason to perform various function. तो यहाँ पर ऑब्लिगेटरी फंक्शन है प्लस ऑप्शनल फंक्शंस भी है, ठीक है। एंड द ऑब्लिगेटरी फंक्शन में क्या होता है, एक्सटर्नल अटैक को, एक्सटर्नल अटैक से गवर्नमेंट बचाती है, इंटरनल लॉ एंड ऑर्डर्स को मेंटेन करती है। और जब हम बात करते हैं ऑप्शनल फंक्शन की, तो यहाँ पे प्रोविजन हेल्थ और एजुकेशन को बढ़ाना होता है, सोशल सिक्योरिटी को बढ़ाना होता है, जैसे पेंशन हो गया या अदर वेलफेयर मेजर्स हो गए। फिर तो इसीलिए यहाँ पे obligatory function is not only function of the government. तो यहाँ पे दो है, ऑब्लिगेटरी है प्लस ऑप्शनल फंक्शन भी है। Next is fines and penalties are major source of revenue for the government. Disagree with the statement, क्योंकि बहुत सारे हैं जिससे गवर्नमेंट क्या करती है, पैसे कमाती है। लेकिन फाइन्स एंड पेनाल्टी लगाने का जो मेन पर्पस होता है गवर्नमेंट का, वो रूल्स को वॉयलेट ना करना, रूल्स को मेंटेन करना is the only purpose of make a fines and penalty to the citizens. यहाँ पे पैसा कमाना is not the reason for the, you can say source of revenue, ठीक है। Next, next is the goods and services tax has replace almost all the indirect tax of India. Agree with the statement, क्योंकि आप कहीं पे भी जाओ तो हर जगह पे इनडायरेक्ट टैक्स जो है एप्लीकेबल हो गया है। तो ये कुछ कुछ रीजंस हैं, आप इसे रीड कर सकते हो। Next is democratic government do not lead to increase in public expenditure. तो disagree with the statement, why? Because public expenditure refers to the public expendi-, public expenditure incurred by public authority, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट है, लोकल है, लोकल बॉडीज हैं, and for their what protection of their citizen, for satisfying their collective needs, promoting their economic and social welfare. Majority of the country in the world are democratic in nature, and democratic form of government is expensive due to regular election and such activity. अब बेसिकली इस क्वेश्चन का मतलब क्या है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट काफ़ी एक्सपेंसिव होती है, इसलिए होती है क्योंकि हर पाँच साल में इसका नेता चुने, चुने जाने के लिए बहुत सारा पैसा इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्ट होता है, है ना। तो यहाँ पर डेमोक्रेटिक और लोगों को, चाहे वो स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट का भी इलेक्शन होता है, स्टेट का भी होता है, लोकल बॉडीज़ का भी होता है, इन सारे चीज़ों में ना बहुत सारा पैसा जो है इन्वेस्ट हो जाता है in the form of election, तो इसलिए ज़्यादा एक्सपेंडिचर होता है। Next is Public finance is more elastic than private finance. Agree with the statement. Elastic क्यों है? Because private finance aim to offer the maximum social advantage to society, while private finance खुद के फुलफिल इंटरेस्ट को फुलफिल करता है। There is not much scope for the change in the private finance. And on other hand government में बहुत सारे हर साल कुछ ना कुछ एक्सपेंड एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट करती है ताकि कुछ नया चेंज आ सके। And the government also print notes through the Reserve Bank of India ताकि देश का भला हो। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, read the given passage and answer the question. अब ये पैसेज दिया हुआ है, चलिए रीड करते हैं। The conventional notion of social security is that the government would make periodic payment to look after people in their old ages, ill health, disability and poverty. And this idea should itself change from writing a check for a beneficiary to institutional arrangement to care of beneficiaries, including by enabling them to look after themselves to large extent. And a write a check model of social security is a legacy from the rich world at the optimum phase of demographic transition, when the working population was numeric, numerical enough and earning enough to generate the taxes to pay for care of those who not working. And this model is ill suited for less and well off India with a growing and life expectancy, increasing urbanization and resulting migration. Social security under urbanization will be different from social security in a social static. अब इस, अब इसका क्वेश्चन आंसर डिस्कस करते हैं। The state the conventional notion of social security. Conventional notion क्या है सोशल सिक्योरिटी का? तो conventional notion of social security is that the government would make periodic payment to look after people in their old ages, illness and disability. अब इसका सिंपल सा मतलब क्या हुआ कि गवर्नमेंट ना हर साल मतलब हर महीने ना कुछ पैसे गरीबों को के खाते में डालती है, जैसे कुछ डिसेबल है या विडो है औरतें हैं या गरीब हैं, पावर पावर लोग, पॉवर्टी लोग, पॉवर्टी है, पुअर लोग हैं, इन सारों के लिए पैसे पेमेंट करती हैं हर महीने ताकि उनकी लाइफ बेटर हो सके, है ना। तो ये कन्वे सोशल सिक्योरिटी का कन्वेंशनल नोशन है। फिर what kind of conceptual change in suggested in the given paragraph. तो the conceptual change writing a cheque for a beneficiary to institution arrangement for care for beneficiaries and including them to look after themselves to a large extent. What is the legacy of social security from a rich world? The write a check model of social security is a legacy from the rich world at optimum Optimal phase of demographic demographic transition. Next, which feature of India make a Indian make the traditional model of social security suited for all for the economy? तो traditional model ill suited for less well off India with a growing life expectancy, increased urbanization and resulting migration. So next आया क्वेश्चन नंबर फाइव. यहाँ पे पूछा गया है state the type of type and importance of government budget. पहले तो कितने टाइप है? तीन टाइप है, बैलेंस बजट, सरप्लस बजट और डेफिसिट बजट। बैलेंस बजट क्या होता है? जहाँ पर गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर और जो इनकम होती है वो सेम होती है, मतलब बैलेंस होती है, उसे हम कहते हैं बैलेंस बजट। फिर हम जब बात करते हैं, इसको मैंने डिटेल एक्सप्लेन किया है अपने वन, वन शॉर्ट सीरीज़ में भी, और जो इसका एक स्पेसिफिक टॉपिक है वहाँ पे भी एक्सप्लेन किया है, आप वहाँ पे जाके इसको रीड वॉच कर सकते हो। सरप्लस बजट क्या होता है? जहाँ पर गवर्नमेंट की रिसिप्ट ज़्यादा होती है as compare to the expenditure, तो वो होता है सरप्लस, यानी कि यहाँ पर गवर्नमेंट को प्रॉफिट होता है। लेकिन जब हम बात करते हैं डेफिसिट बजट की, तो यहाँ पे गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर, यहाँ के गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर ज़्यादा होते हैं as compare to government receipt, तो इसीलिए यहाँ पे गवर्नमेंट डेफिसिट होता है, यानी कि उन्हें लॉस कहीं ना कहीं तरीके से होता है। इम्पोर्टेंस क्या है इसका भी मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो डाला हुआ है, ये भी आप जा सक देख सकते हो। बजट बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट पार्ट है, जिससे हम जानते हैं हर साल गवर्नमेंट की इनकम क्या है, कितना गवर्नमेंट इन्वेस्ट कर रही है, किस तरीके से अफेक्ट करता है, या गवर्नमेंट जो इन्वेस्टमेंट करती है लोकल पब्लिक पे उसका क्या असर होता है, किस तरीके से काम करती है, रूरल बेसिस पे कैसे करती है, अर्बन बेसिस पे करती है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रिंसिपल ऑफ टैक्सेशन। एक्चुअली मैंने यहाँ पे लिख तो दिया है but it is not part of your syllabus, ये एग्ज़ाम में काफ़ी कम पूछा जाता है, तो अगर आपको लगे तो आप रीड कर सकते हो, otherwise you can skip as well. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है question number third, explain non tax source of revenue of government. तो नॉन टैक्स रेवेन्यू की अगर हम जब बात करते हैं तो कितने टोटल है, फीस है, जहाँ पे गवर्नमेंट क्या करती है, फीस चार्ज करती है, जैसे एजुकेशन फ़ीस हो गया, रजिस्ट्रेशन फ़ीस हो गया। दूसरा आता है price of public goods and services, जैसे कि रेलवे फेयर हो गया, पोस्टल चार्ज हो गया। यहाँ पर आपसे गवर्नमेंट पैसे तो चार्ज करती है बट वो काफ़ी कम होता है एज़ कंपेयर टू अदर, है ना, काफ़ी कम पैसा होता है, तो एक फेयर टाइप होता है। फिर स्पेशल असेसमेंट जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया, जब किसी भी सिटीज़न को स्पेशल फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, चाहे वो रोड हो, एनर्जी हो, वाटर सप्लाई हो, तो उस पर स्पेशल असेसमेंट चार्ज किया जाता है। Next penalties and fines and penalties, यहाँ पर गवर्नमेंट को इससे रेवेन्यू अर्न करने का कोई भी मोटिव नहीं होता। यहाँ पर ये होता है कि जो रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए गए हैं वो वॉयलेट ना हो और उनका सही तरीके से पालन किया जाए। गिफ्ट, ग्रांट्स एंड डोनेशन, ये सारी चीज़ें रेवेन्यू तो नहीं होती है, ये अनसर्टन बाय नेचर होती है। और गवर्नमेंट को यहाँ पे जैसे फॉरेन ने इस हमें गिफ्ट्स, ग्रांट, डोनेशन दिया है इन फॉर्म ऑफ पैसा, तो वो क्या हो जाता है, कहीं ना कहीं वो डेवलपमेंट के पर्पस के लिए यूज़ हो जाता है। स्पेशल लेवी, तो यहाँ पे स्पेशल लेवी में हम देखते हैं कि लाइक जैसे यहाँ पे फाइन्स एंड पेनाल्टीज है, तो इनका ऑब्जेक्टिव इनकम अर्न करना नहीं होता है, लोगों का डिस डिस्को लोगों को डिस्करेज करना होता है। अगर लोग दारू या अदर कोई भी नशीली पदार्थ का सेवन करते हैं। नेक्स्ट आता है बोरोइंग। तो बोरोइंग का मतलब बोरोइंग यहाँ पे होता है, हम इंटरनल बोरोइंग भी करते हैं, एक्सटर्नल बोरोइंग भी करते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन हमारा, question number six, answer in details. तो यहाँ पे एक्सप्लेन वेरियस रीजन ऑफ, अब यहाँ पे बताना है आपको कि पब्लिक एक्सपेंडिचर इतना ज़्यादा क्यों बढ़ रहा है। पहले रीज़न तो ये है गवर्नमेंट की एक्टिविटी बहुत बढ़ गई, गवर्नमेंट बहुत जगह पर पैसा इन्वेस्ट करती है लोगों के बेटरमेंट के लिए, तो इसलिए एक रीज़न ये है। दूसरा ये रीज़न ये भी है कि पॉपुलेशन बढ़ रहा है, उसकी वजह से पैसा भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। अगर आप गांव में जाओ, शहर में जाओ, हर जगह पे पैसे का इन्वेस्टमेंट होता है। फिर अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, तो अर्बनाइजेशन को मेंटेन रखने के लिए रिक्वायर्ड लॉट्स ऑफ मनी, जैसे कि रोड्स बनाना है, वाटर सप्लाई करना है, एनर्जी एनर्जीज को क्रिएट करना है, स्कूल्स बनाने हैं, कॉलेजेस बनाने हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बनाना है, सैनिटेशन फैसिलिटी प्रोवाइड करनी है। नेक्स्ट आता है increase increasing defence expenditure. Defence expenditure को बढ़ाने के लिए अभी देखो आप रश इसराइल और पैलेस्टीन का वॉर चल रहा है, तो आ, हमारे जो इंडिया है जब सबसे सेकंड सेकंड लार्जेस्ट जो है बोरोवर है जो कि इसराइल से वॉर इक्विपमेंट्स परचेस करती है, है ना, एडवांस, क्योंकि उनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी है। फिर डेमोग्रा डेमोग्राफी बढ़ रही है, डेमोग्राफी को मेंटेन करने के लिए रेगुलर इलेक्शन की वजह से या अदर एक्टिविटीज़ की वजह से एक्सपेंसिव एक्सपेंसेस क्रिएट होते हैं। इन्फ्लेशन, महंगाई भी बढ़ रही है, जिसकी वजह से पैसा मतलब एक्सपेंडिचर इंकर्ड होता है। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए भी इंकर्ड होता है। और जो लास्ट है वो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के लिए, अगर किसी भी तरीके का डिज़ास्टर आ गया, जैसे साइक्लोन हो गया, फ्लड हो गया, सोशल अनरेस्ट हो गया, इन सारी चीज़ों के लिए भी गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है, गवर्नमेंट को पैसा लगाना पड़ता है ताकि लोग लोग सेफ हो जाए, लोगों को फैसिलिटी मिलना स्टार्ट हो जाए, लोग फिर से अपने लाइफ में बैक टू नॉर्मल लाइफ में आ जाएं। तो इन सारी चीज़ों के लिए गवर्नमेंट को पैसा इन्वेस्ट करना होता है। So these all the reasons Why public expenditure incurred is incurred regularly और इन अ लार्जर वे, ठीक है। तो यहाँ पे चैप्टर नंबर 8 का exercise फिनिश होता है। हम मिलेंगे अगले वीडियो में जहाँ पे हम चैप्टर नंबर 9 के exercise को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए और चैनल पे बने रहिए और चैनल जित-, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.